1965, राजपूतों को फिर महावीर चक्र मिला, जब मेजर वलजीत सिंग रंदावा ने पाकिस्तानियों को ब्लैक रॉक से ख़देड़ा और 17 महें को शहादत दी क्याप्टेन रंवीर सिंग और सिपाही बुच सिंग दोनों को वीर चक्र मिला और जो पोस्ट उन्होंने अपनी जान देकर जीती वो हमारी सरकार ने पाकिस्तान को गुडविल दिखाने में वापस कर दी कश्मीर में आज भी राजपताना राइफल्स का एक एक सिपाही पुरा सेक्शन साफ हो गया आज भी उनके लिए रेजिमेंटल ओनर से पढ़ा और कुछ नहीं है सेनिकों की पाश्मी पुछते आज भी वह मौजूद है और सैनिक अपने राशपुत भाई से पुछते हैं तो किसके लिए मरेगा राशपुत कहता है अपने पल्टन के लि जब से ये प्रजात अंत्राया है ना हमारे साथ से दोका हुआ है सर्दार वल्लब भाई पटेल ने हमसे अपील की थी इतरा इंडिया एक भारत के लिए अपने लाज जाग दो हमने त्याग दिया उन्होंने पैसे मांगे हमने अपना ख़जाना खाली कर और इंडिया एक भारत के लिए कहां है ये एक भारत जबकरसी के तिस साल बात भी ये हाल है कि कोई वोट नहीं डाना चाता है अपने घर के जमीन को अपना देश बना कर बैढ़े वह लोग एक सरकार में जरोटी में नहीं आपा रही अरे हमारी परमपरा है ना हजारों सालों कि थी और चीन लोगों ने तब इन से अच्छी थी जबकरसी के नाम पर हमसे पाउर चीन कर खुद वो कर रहे हैं जिसका आरोप इन लोगों ने हम पे लगाया था फिर भी पटेला रपोर्ट में सिर्फ हमारी खामिया हमारी गलतिया लिखी गई तियों कुछ नहीं और इनकी नहीं एक च वनलब भाई के सेक्रेटरी की सरफ पे बंदुक रखके कहा था देख जोटपूर की मेरी प्रजास से रद्दारी बद्धरना इन लोगों ने सब के साथ करता रहे हैं सरसट के लोगसवाई लेक्शन में जब राजकुमार खड़े हुए चुनाव के लें तब क्या हुआ साथ पूरे देश में 24 लाजकुमारों को लोगों ने चुला तब क्या किया लोगों ने पॉलन ये कॉमिट्री के बैठक बलाए हमारे शाही बत्ते बंतर दी हमें दी जाने वाली एक एक सुईधा को हटा दिया गया है हमें इन लोगों के सामने जुकना अपरा हार माननी प बस अगर हमें अपनी जमीन चाहिए तो एक होना पड़ेगा राजपूदों को इंसे बचाने के लिए एक होना पड़ेगा और पेट्रिक्ट बस पॉल्वेस बेड़ी डिटेफें इस कंट्री अगेंस इस गर्मेंट जंग शेड़नी है हमें आदादी की जंग, अपनी जम उम बेहाने हैँ, जो आप अपना खून भाने के तयार नहीं है, एक साथ ऑन देके बहाने के लिए तान मारी जिसन आओस बेरी खेंने हमें को भूक्स होगा है, ऑःदर के आपने जमी इख तैयार है if you are a stronger experience of खूदा ने जाभी हो संट्करू है आप Nathan हमारे पास सिर्फ बानवे करोड की पूंजी है जियना की गिंती है 1126 वह इससे ववंडर तो क्या हवा तक पैदाने कर पाएंगे हम लोग ऐसे चलता रहा तो गंतवे तक पहुंचने में दस साल लग जाएंगे तक हमारी कांती दभी रहेगी जमीन में सुसेफ सुरक्षित और यहां करंगर के राजा अपने बेटे को विलायत भेच रहे हैं पढ़ने के लिए जैक अंचुल वेंट अप तो हिल्स फेच अप पोजड़ी का उपर से हला वोल खर्चा भी कर रहे हैं अरे भाई अगर आप अपने बेटों को अपने पोतों को इस कांती में शामिल नहीं करोगे तो क्या कांती कारी में कश्मीर से उधार ले आओं अपने अपने चूत्रों पे ठीके रहने से क्रांती नहीं आएगी यहां इकटा होने से क्रांती नहीं आएगी क्रांती चाहिए ना तो चहरे पर गुलाल नहीं खून की लाली मलनी बढ़ेगी अपने ख़ाने खाली करने बढ़ेंगे असली क्रांती चाहिए तो यह लाल र